अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी यहाँ बिल्कुल ठीक हूँ। तो जी आप सबको हज मुबारक और ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। और जो लोग जितने भी हाजी हज करने के लिए गए हैं, अल्लाह उन सब का हज कबूल फ़रमाए। और मैं हज क्यों नहीं गई, मेरा हज कैंसिल जानना क्यों हो गया, तो इंशाअल्लाह आगे वीडियोस में आपको मैं पूरी डिटेल से जो है बताऊँगी। तो आज का जो व्लॉग है वो ख़ास जो है ईद के लिए है, ईद की तैयारियों के लिए है। bakra eid की जो मैं तैयारी पहले से कर लेती हूँ उसी के लिए है। तो बच्चे जो हैं अपनी शॉपिंगों में लगे हुए हैं, अपना जो भी सामान लेकर आ रहे हैं मार्केट से वो मुझे दिखा रहे थे, तो मैं उन्हीं का सामान देख रही थी। तो बच्चों की तो खुशी अलग होती है माशाअल्लाह से। और घर में जो है कुर्बानी के जानवर भी आ चुके हैं, तो उसकी खुशी अलग है अल्हम्दुलिल्लाह। तो जी मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ, मैं bakra eid से पहले जो जो तैयारियाँ करके रख लेती हूँ, उससे क्या होता है ना, ईद की जो आ, बहुत सारे ईद के दिन में बहुत सारे काम होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह मेरे तीन बच्चे हैं, उनको भी देखना होता है, घर भी देखना होता है, सारा टाइम मैं किचन में नहीं लगी रह सकती। तो उसके लिए जो मैं पहले से ही प्रिपरेशन करके रख लेती हूँ। तो मैं जो जिंजर गार्लिक पेस्ट बना के रख लेती हूँ, और ये प्याज हैं इनका जो है मैं फ्राई करके रख लेती हूँ पहले, क्योंकि कौरमे में जो है प्याज जो फ्राई प्याज होती है ना उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, तो मैं पहले से ही उनको फ्राई भी करके रख लेती हूँ, तो इससे बहुत ज़्यादा टाइम बच जाता है। और जी ये मेरा चॉपर है, थोड़ा सा टूटा फूटा है, बहुत पुराना हो चुका है, लेकिन मुझे इससे अच्छा कुछ भी नहीं लगता। मैं काफ़ी बार चेंज भी कर चुकी हूँ और मेरे पास दो तीन और भी हैं, लेकिन मुझे इसके अलावा और मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लगता, कोई भी चॉपर अच्छा नहीं लगता। तो इसी से मैं जो है प्याज के जो है जूलियन कर लेती हूँ और बहुत अच्छे से जो इसके लच्छे हो जाते हैं। तो ये मैंने पाँच किलो प्याज ली थी तकरीबन, और ऑयल मैंने पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया है ताकि जो मैं प्याज है वो अच्छे तरीके से इसमें फ़्राई कर लूँ। और आपको पहले जो है ना थोड़ी सी डालनी है, क्योंकि इसमें डालने के बाद ना ऑयल एकदम से बाहर निकल के आता है। फिर मैंने दूसरी बार में डाली और इसी तरीके से मैं सारी प्याज जो है इसमें डाल दूँगी। और ये जो प्याज है ना मैंने दो बार में करके रखी थी, दो बार में करी थी ताकि जो है ना ये बर्तन मेरा छोटा था और प्याज जो है पाँच किलो थी, तो मैंने दो बार में ही इनको फ्राई करा था। और ऑयल जो है बिल्कुल ठंडा हो जाता है इसमें डालने के बाद में, जो प्याज डालने के बाद में, तो इस इसको थोड़ा सा टाइम लगता है। और जब तक ये प्याज मेरी जो है ब्राउन होंगी तब तक मैं बाकी का अपना काम कर लूँगी, इसको एक तरफ रख दूँगी। और इसको वैसे आपने ना बार बार चलाते रहना है ताकि ये जो है ना नीचे से जले ना तब तक। अच्छा जी प्याज मेरी जो है फ्राई हो रही है, तो उसके बाद में मैं ये लहसुन अदरक का पेस्ट बना कर रख लूँगी। इससे बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है, आपने बार बार ना मिक्सी नहीं उठानी, मिक्सी के गिलास नहीं उठाने, बस आपने जो है ना इसको फ्रिज में रख लेना। वही वैसे मैं इसके क्यूब्स भी बना लेती हूँ, जमा लेती हूँ।
आइस ट्रे में जमा कर रख लेती हूँ और बाकी जो है मैं बॉक्सेस में रख लेती हूँ ताकि मुझे इज़ी रहे बार बार मुझे लहसुन अदरक बार बार ना पीसना पड़े क्योंकि ईद के टाइम में बहुत सारी जो है गोश्त की रेसिपीज़ बनती रहती हैं और उसमें प्याज की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है और लहसुन अदरक की भी ज़रूरत पड़ती है तो बार बार आपने ना मिक्सी नहीं उठानी पड़ती और जो है मेरा लहसुन अदरक जो है इसी आ, पीस लिया है मैंने और इस तरीके से मैंने ना इसको आइस क्यूब में की ट्रे जो होती है उसी में मैंने इसको जमा कर रख लिया है। और बाकी जो बचेगा ना वो मैं फ्रिज में रख दूँगी फ़िलहाल। और जितना आइस की ट्रे में आएगा उतना मैं आइस ट्रे में जमा लूँगी, बाकी मैं बॉक्स में रख लूँगी। और आइस ट्रे वाला मैं बाद में यूज़ कर लूँगी और पहले मैं जो है बॉक्स में रखूँगी उसी को यूज़ कर लूँगी ताकि जो है एडवांस में मेरे पास रखे। अच्छा ये ख़राब भी नहीं होता, अगर कुछ लोग ये सोचें कि ये ख़राब हो जाता है, ख़राब नहीं होता। आप इसको दो चार महीने तो यूज़ नहीं करेंगे, तकरीबन एक या दो हफ़्ते में ये ख़त्म हो जाएगा और इतना आप यूज़ कर सकते हैं। अच्छा जिनके घर में चार पाँच जने हैं, चार पाँच आदमी हैं, चार पाँच लेडीज़ हैं काम करने के लिए तो उसको ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जिसके घर में मेरी तरह एक या दो ही लेडीज़ हैं, बहुत सारे काम हैं उनके लिए तो वो इस तरीके से कर सकती हैं ताकि उनको इज़ी रहे, वो अपने बाकी के काम भी निपटा सकें और ज़्यादा अपनों को जो ना, एक तो इतनी गर्मी हो रही है, इतनी शदीद वाली गर्मी हो रही है ना कि आप जो है ना ज़्यादा टाइम किचन में खड़े ही नहीं रह सकते और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। अच्छा जी, ये है मेरे दो बॉक्स जिसमें मैं अपने ये नींबू और हरी मिर्च में रख लूँगी। इसमें ना ये ख़राब नहीं होते, इसमें नीचे जो है ना इसके अंदर ये दो पार्टीशन है, एक वो जाली वाला बॉक्स है, नीचे एक सिंपल बॉक्स है ट्रांसपेरेंट वाला। अगर इसमें जो मॉइस्चर है ना वो आता भी है तो वो जाली में से निकल के नीचे पानी जो है इसका नीचे निकल जाता है और ये ख़राब भी नहीं होते और आराम से हफ्ते, दो हफ्ते, तीन हफ्ते, महीना भर भी निकल जाता है, तो इसमें ख़राब नहीं होता। ऊपर ना इसके मॉइस्चर के लिए लॉकिंग दी हुई है तो आप इसको अपनी सहूलियत के हिसाब से खोल बंद भी कर सकते हैं। और मुझे ये काफ़ी, मेरे पास ये तकरीबन दो साल हो गए मेरे पास इनको यूज़ करते हैं और मुझे ये बहुत ज़्यादा अच्छे लगे। अच्छा जी, इसी दौरान है ना, इसी दौरान मेरी जो प्याज है वो भी लाल हो चुकी है और अभी मैंने इस, इनको ना निकाल लेना है और आपको ना इनको बिल्कुल डार्क नहीं करना, लाइट सा करना है। अच्छा जी, देखिए मेरे साथ ना हादसा होते होते बच गया, तो आप भी इसी चीज़ का ध्यान रखें। मैंने जो है कागज़ ना थोड़ा पास ला दिया था जिसमें इसकी वजह से आग लग गई थी। खैर जी अल्हम्दुलिल्लाह उससे कुछ दिक्कत नहीं हुई। अच्छा जी, प्याज के बारे में बता रही थी, आपने डार्क ज़्यादा डार्क नहीं करने रखनी क्योंकि ये जो है ना बाहर निकालने के बाद में ना डार्क हो जाती है, तो आपने इसको ना लाइट सा ही ब्राउन करना है और बाद में ये थोड़ी देर बाद में क्योंकि गर्म होती है तो अपना आप ही जो है डार्क सा कलर ले लेती है। उसके बाद जी मैंने इसको चॉपर में है इसको चॉप कर लिया, बारीक बारीक पीस लिया। आप इसको हाथ से भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा सा हाथ ना तेल तेल वाले हो जाते हैं, तो मैंने इसको चॉपर में करके रख लिया।
चॉपर में अच्छी तरह से चॉप कर लिया, क्योंकि पीसने से ना मैं कभी भी पीस कर ही इसमें जो सालन बनता है, जो भी डिशेज़ मैं बनाती हूँ वो उसमें मैं मिक्सी में पीसती नहीं हूँ, सिर्फ इसको हल्के से ना हाथों से मैं इसको जो है जिसको बचूरना बोलते हैं ना, इस तरीके से बचूर देती हूँ, ताकि एक जी अच्छा सा जो कौरमे वाला, जो एकदम दानेदार वाला कौरमा होता है ना, वो इसको बचूरने से ही आता है। आपने ना इसमें इसको पीस के कभी भी नहीं डालना मशीन में, मिक्सी में कभी भी नहीं पीसना, हमेशा जो है हाथ से ही करना है। अच्छा जी, बाकी जो लहसुन अदरक बचा था उसको मैंने कंटेनर में करके और फ्रीज़र में ही रख दिया। पहले मैं इसका यूज़ कर लूँगी और जो आइस ट्रे में मैंने जमाई है ना उसको मैं बाद में यूज़ करूँगी। अच्छा जी, बाकी जी बचे हैं मेरे गरम मसाले, तो ये जो पहले वाले अभी मैंने नए भी मंगाए हैं, तो जो पहले वाले गरम मसाले रखे हैं ना, मैं उन सबको मिला के गरम मसाला पीस लूँगी। जो पिसा हुआ गरम मसाला होता है ना, वो मुझे बाहर का गरम मसाला मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, तो मैं हमेशा जो है वो घर का ही पिसा हुआ गरम मसाला मैं यूज़ करती हूँ। तो जी पहले के जो गरम मसाले रखे हुए हैं ना, वो मैं उनको पीस लूँगी और जो नए नए आए हुए हैं उनको मैं डिब्बी में भर के रख लूँगी, ताकि जो साबुत जो गरम मसाले हैं वो भी यूज़ में आ जाएँ, वो नीचे दब उनको मैं दोनों ही मसाले जो हैं इक्वल तरीके से यूज़ हो जाएँ, कोई सा भी मसाला जो है वेस्टेज में ना जाए। तो सारे मसाले हैं, मैंने सभी मसाले मंगाए थे, जो भी होता है छोटी इलायची, बड़ी इलायची, जीरा, लौंग, धनिया, सौंफ और जायफल, जावित्री, जितने भी मसाले होते हैं ना, काली मिर्च, सब मैंने अलग से मंगाई थी। और पुराने वालों को मैंने पीस लिया है और नए वालों को मैंने इस तरीके से जार्स में फिल करके रख लिया है, और ताकि ईद वाले दिन मुझे दिक्कत ना हो, फिर मैं जो ना किसी को परेशान ना करूँ कि ये ख़त्म हो रहा है या वो ख़त्म हो रहा है, अब ये ला दो और अब वो ला दो ना, उससे दूसरा आदमी भी परेशान होता है और ख़ुद को तो परेशानी होती ही होती है। इसलिए पहले से ही फिलअप करके रख लेना सारे बॉक्सेस, तो आपको बहुत ज़्यादा सहूलियत हो जाती है। और साथ के साथ क्लीनिंग भी चल रही है मेरी। और जी ये बिल्कुल मैं सामने की तरफ ही रखती हूँ, इधर साइड में मेरा जो है कुकटॉप है और इधर साइड में ये मैंने ये रखे हुए हैं। और जी गरम मसाला जितना भी था ये मैंने पीस लिया है जार में, और अभी मैंने इसको इसको भी एक बॉक्स में करके रख लूँगी, इसको भी यूज़ कर लूँ। और घर का पिसा हुआ ही गरम मसाला जो है ना बेस्ट होता है, बाहर का जो पिसा हुआ गरम मसाला होता है ना वो उसमें पता नहीं क्या क्या मिला के रखते हैं, ज़्यादातर वो ज़ीरा मिला देते हैं, और जिसमें ज़्यादा ज़ीरा होता है ना तो उस गरम मसाले में कभी भी ज़्यादा टेस्ट नहीं आता। तो मैं प्रेफर करती हूँ कि मैं घर में ही गरम मसाला पीस लूँ, और थोड़ी सी एफ़र्ट लगती है, ज़्यादा एफ़र्ट भी नहीं लगती। छोटे वाले जार में आप आराम से पीस सकते हैं और क्वालिटी भी आपको अच्छी मिलती है। अच्छा जी, सामने इसी तरीके से ना मैंने ये सामने ही मसालों का जो है ना वो बनाया हुआ है, इधर साइड में ही कुक टॉप है और इधर नमक वगैरह और चाय पत्ती चीनी भी रखती हूँ, और साथ में ही ये वाला मैं एक बॉक्स बना कर रखती हूँ जिसमें मैं हल्दी, धनिया, मिर्चें और नमक बना रखती हूँ, ताकि मुझे बार बार ना ये बड़े वाले बॉक्स ना उठा कर लाने पड़े, क्योंकि इसमें ना टाइम लगता है और ये कांच के होते हैं तो बार बार लाने में ना टूटने का भी डर रहता है। तो मैं ज़्यादातर जो है बड़े ज़्यादा मसाले मैं कांच वाले बॉक्स में रखती हूँ और जो कम मसाले होते हैं ना वो मैं इसमें रख लेती हूँ और आराम से हफ़्ता दस दिन निकल जाते हैं। तो जी आज का व्लॉग कैसा लगा बताइएगा।